मसीपरिवार चैनल अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है अगर आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और वीडियो को जाल से ज़्यादा शेयर कीजिए सब्सक्राइब करते हैं मैं अगर्ट द्रजीद कुमार इस प्रोग्राम में फिर से आपका स्वागत करता हूँ मैं परभीश्यो के एक वश्यों के लेकर आएं आज हम बात करें कि अंगीकार के विशे में हम अपसर ऐसा सो देखते हैं लोगों में सुनते हैं कि जब हम प्रभू में चलते हैं अगर कोई दिकत आती है कोई मुश्किल आती तो हम भूरते हैं कि प्रभू कहां गया मेरा यह काम नहीं होगा अगर कुछ टाइम से बीमारी चल रही है अगर हमारी प्रॉब्म में कुछ टाइम से हल नहीं हो रही प्रूल मॉनस परों कहा है, और भू साथ कंवेशना मेरा मेरा खुर्भ मेरे संद बहुंदारी लगता है है मैं कभी ग्रीबी और वह हमारि अंगेश Shallkay किया चाहिए वातनी है और स्फूला है यह थो सब्सक्रे यह कर Clip अठर जो daytime और हम बेदा ञार में पाया है ले मेरे जैसे में निसकी चालते हैं। में क्वमी बोलना है क्वाइबिल बतती आयूँग ने हमें बुरे दिनों में एक बार भी ऐसे प्रमेशन को नहीं बोला कि प्रमेशन तू तु ने मेरा सब कुछ नाचकर देखे है जम्हसकी पहतर ही ने कहा तो श्रापित कर कर ऐसे ब्रमेशन सब कुछ छेलिया तेरी बोडी भी तिरा साथ नहीं देए अलेलूरिया एक पवित्र भाई तुमें जाते हैं उत्पती की गुस्तक बाइस अधियाए उसके पांच वचन में हम देखते हैं यह तब की टाइम है जब परमेशो ने इबराहिम को कहा इबराहिम अपने पुत्र को एक लोते पुत् अधिया लादी और चला गया और जब वो चला गया तो क्या हुआ कि उसमें उस बहार के ऊपर जाना था उसके विशे में आज हम बात करेंगे हम देखते हैं उत्पती बाई उसकी पांच में लिखा हुआ है इबराहिम ने अपने सेवक से कहा तुम गदे के पास यही ढहरो और मैं और यह लड़का वहां जाकर अराधना करेंगे और फिर तुम्हारे पास आ जाएंगे। कि बेटा मुझे दिया है वो इसलिए नहीं दिया कि वो इसे ले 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 या इसे खत्म कर देए इसलिए नहीं इबराहिम ने अपने अंगीकार को जारी रखा उसका अंगीकार यह रहा कि हम जाते हैं और आएगी उसलिए एक बभू बचल को आँ पर बोला और हम क्या करते हैं हम प्रॉब्लम में बोते हैं इसा नहीं होगा इसा नहीं होगा लो यह यह लॉस हो गया यह कभी नहीं बढ़ पांगा कभी चलना नहीं होगा हम देखते हैं अबराहिम ने इसलिए क्यों कि इबराहिम का प्रेम जो था पर पुत्र से ज्यादा हो गया हम इ परमिश्वर ने जो मेरे साथ रहता है, जिसने मुझे आशिश थी वो कभी नहीं लेगा, जिसने मुझे जिन्दगी दी यह इसलिए नहीं थी कि उपने उसे संकट में विताँ, हमारा अंगीकार क्या है, यह माइने लिखाता है परमिश्वर ने, परमिश्वर आपके जुब परमिश्वर ने साथ निकालते है, नियायो की किताब 16 अध्याय उसके 30 वचन में हम देखेंगे, और इससे पहले मैं आपको यह बताता है, यह नहानी है उस सैंसून व्यक्ति की, उस व्यक्ति की जिसे परमिश्वर ने इतना बल दिया था कि वो प्लश्टियों से उनका न लोगों ने उससे बांध दिया, जब आत्मा उसके उपर उत्रा तो जो रस्यों से बांधा गया था वो ऐसे जल कर गिर गई जैसे कि वो आखे में चल गई है, ऐसे वो गिर गई उसकी बॉड़ी से और लिखा उस गदे की जबडे की हड़ी उसकी हाथ में आगी हो, उस अर्षगा उसकी बांध बना दिया गया, बंदन की और उसकी आंख्वाइट को फोड़ दिया गया और उस पर्मेश right उससे तमाशा करना पड़ है शैतन हूझा बना दिया लेकिन उसका तोबा की फिर से ऐसके बाल बढ़े, सामर्ध बढ़ए, उस्से उसमेँ तबा कीई, और परमेश्योर के परमेश्योर से विर्थी की और परमेश्योर से का परमेश्योर है मेरे सामर्थी परमेश्योर मुझे फिर से अपनी ताकत और अपना मसा दे ताकि मेनी लोगों को खत्रम कर सके और हम देखते हैं कि सोला की तीसाइज के उसने बोला कि उसकी क्या प्रेयर थी लिखा तब शिमिशौर ने कहा प्लश्टियों के साथ मैं भी मरूं और उसने मुड़कर अपना संपूरन बल लगा दिया जिस से किवेग घर सब सर्डारों और उन लोगों पर गिर गया जो उसे में थे खाले लिया और लिखा है सिमसून ने कहा कि मुझे दो खंबो के साथ खड़ा कर दो उस घर में जहां उस वक उस एक भवण था उसमें उसका तमाशा बनाया जारा था उसे तंग किया जा रहा था और उसे शर्म ना किया जा रहा था तब उसमें परविशों से माफी मागी और परविशों से का परविशों मुझे अपना बल दे दे सामर्थ और लिखा वो भवन जो जगा थी वो दो पिल्डरों के उपर खड़ी थी और वो दोनों पिल्डरों के साथ वो सहारा लेकर खड़ा हो गया और जब परविशों की सामर्थ फिर से उसके बीच में आई तो लिखा उसने उन दोनों पिल्डरों को धकेर दिया और वो लोग उसमें मर गए अर लेकिन उसके जब सामर्थ मागी तो पर्विशो ने उसे सामर्थ दी लेकिन उसने खा कि पर्विशो ने इन्ही प्लच्टियों के साथ इसी भबर में मैं भी मर जाओ हालेलुया हम देखें इबराहिम के अंगीकार ने उसे और उसके बेटे को बचा दिया लेकिन सेंचून के आंगीकार ने हजारों लोगों के साथ उसे भी मान डादा परमिशल्म मे उसे इसलिए असापन नहीं दिती कि वो भी उसके साथ मर जाए अब हो ऐंसा ना कहता परमिशल्म में भी उसके साथ मरू तो जरूर, वहुह लुक्त वह बस जाता कि एक को पांच को तोड़ें देता एक को उन्का मलेक उन्हें पैफ भाज़ी खूमाई entire what जिस बंदे को एक दिया गया था उसमें क्या किया उस एक को जाके दबा दिया और जब मालक आया मालक के सामने उसने जाकर का मालक ये तेरा वो सिक्का है ये तेरा वो दोड़ा है जो तुने मुझे दिया था मैंने इसे जमीन में दबा दिया इस लिए ये जांकर कि तू एक क अगर आप प्रमिश्र को पठोर समझते तो आपके लिए पठोर है, अगर आप उसे दयालू समझते वो आपके लिए दयालू कर, दयालू होने का मतलब यह कि हम बार बार पाप करते जाएं, पाप हमें हमारा तमाश्या बनाता है, पाप हमें अंधकार में ले सकता है, पाप ह करेंगे तो आपकी पर्मेश्व को ये समय ता कि ये शुमसी शुफ उधार देने वाले पर्मेश्व हैं वह धनवार करने वाले पर्मेश्व नहीं है लेकि बाइबल क्याती हो गर्वी बना कि हम आमीर हो सकते हैं देखा धर्वी के घर में बहुत सा धन पाया जाता है हम बाइबल में देखें कि हम अपने अंगीकार से जादा कुछ नहीं पाते हैं हमारा अंगीकार क्या है हालेलुया जब येश्योवसी क्रूसिफाई होने वाले थे उन्हें पता था कि मैं क्रूस के ओपर मारा जाओंगा वो बार-बार एक चीज को अपने तीलों के सामने अंगीकार कई रहे उन्हें का हम इस जगत में मरने के लिए हूं हुई मैं मारा जाओ गड़ा जाओ वो तीसरे दिन मुर्दों में इसे धियृ उप्ले हुज अन्हें शेक नहीं था ऐसा पता नहीं कि होगा है हमारा एंगीकार है कहा। जब दाओद गोलियत के सामने कहा। मैं तुझे मसब दूंगा। अद्वी दुग करें निए उसके एंगीकार व हियाओ ने उसे जिता दिया। हमारा क्या एंगीकार है। बैबर हभाएमे ने कहा। आपका अंगीकार आपको जीमन देगा और आपका अंगीकार आपको अम्रेतियु देगा आपका अंगीकार आपको आपकी मुश्किलों से बाहर निकालेगा और आपको ना किया हुआ अंगीकार आपको उन्ही मुश्किलों में रहने के लिए मजबूर करतेगा हालेलुया, मैं चाहता हूँ आप उन्हें हंगिकार को सही रखे, पॉजिटिव बोले, बाइबल कहती है, हम अच्छा बोले, वो बोले, जो हमें, जो हमारी उन्ती के लिए, पुवित्र बाइबल में लिखा हुआ है, कि कम बोलो, लेकि जब तुम बोलो, तुम मुह से उन्त होंगे, पता नहीं, परमेश्व मुझे क्यों नहीं चंगा करता है, ऐसे आप चंगे नहीं को सकते कभी, ऐसे आप कभी भी किसी प्रॉब्लम से नहीं नहीं कर सकते, अगर आप ये बनोगे, कि येश्व मसीद के माल खाने से मैं चंगा बो चुका हूं, तो मैं आपको 101 पर अननत जीमन को लेकर आता है, हलेलिया, हम मैं आपके लिए बरातना करता हूंगा, जो बिमार बेक्ती हैं, ऑज बिमारी बले जगा पर हाथ रखें, इसी वक्त आपका करमेश्यो का स्वर्ष आयगा और आप खेल होंगे, ये खास बिमारों के लिए बरातना है, मैं परातन नाने बार तुदा इस वीडियो को देखने वाले लोग हेल हों येशु मसी के नाम से Be Heal in the name of Jesus, Right now in the name of Jesus खुदा तिरा स्पर्शने चांगा करे हो, येशु मसी के नाम से आमें मैं आपको एक पर फिर से बताना जाता हूँ, अपने अंगी कार पर ध्यान दे अब क्या बोलते हैं, ये ध्यान दें, उठते समें, बैठते समें, हर समें अपने अंगी कार पर दें हो, ये विर से बरमेशों के वच्छनों को आपके पास लेकर आएंगे, तब तक मेरे और से सभी को कुझे हैं सीकिए